हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम Pathshala Club Jsr है। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं usage of refractories in blast furnace, मतलब BLAST FURNACE में रिफ्रैक्टरीज कहाँ का यूज़ होती हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करेंगे स्टेजेस का जहाँ BLAST FURNACE यूज़ होता है, तो सबसे पहला आता है आपका थ्रॉट एरिया। एक काम करते हैं, एक ओवरव्यू बना लेते हैं BLAST FURNACE का, जिससे कि आपको आइडिया मिल सके कि कहाँ कौन सा रिफ्रैक्टरी यूज़ हो रहा है। तो जैसा कि मैंने इधर कहा है कि सबसे पहले जो अपना रिएक्शन वाला एरिया आता है जहाँ पर रिफ्रैक्टरीज का यूज़ होता है, वो सबसे पहले होता है थ्रॉट एरिया। थ्रॉट एरिया इसको कहेंगे, जहाँ पे बर्डन का चार्ज होने के ठीक बाद जो लेवल आता है उसको थ्रॉट एरिया कहते हैं। थ्रॉट एरिया में बेसिकली जो चार जो भी हम लोग चार्ज या बर्डन को चार्ज कर रहे हैं, तो वो क्या होगा कि एब्रेशन का फोर्स यहाँ इस चारों तरफ अप्लाई होगा। तो इसके लिए हम लोगों ने रिफ्रैक्टरी ना यूज़ करके एक आर्मर प्लेट का यूज़ करा है। ये आर्मर प्लेट या तो कॉपर का हो सकता है या तो आपका कोई भी कास्ट आयरन का हो सकता है, जो कि बेसिकली क्या करे, एब्रेशन को रेजिस्ट करना। इसका बेसिकली यही काम होता है। जो भी आर्मर प्लेट होते हैं इनका बेसिकली काम होता है कि एब्रेशन को रेजिस्ट करना, जो कि अपना बर्डन जो चार्ज हो रहा है उसका जितना भी एरिया से कवर हो रहा है उसको। और दूसरा हो गया आपका स्टैक वाला रीज़न, स्टैक या शाफ्ट आप कुछ भी कह सकते हैं।
दोनों ही सही है। यहाँ पे लिख सकते हैं स्टैक या तो शाफ्ट, सब अपने अकॉर्डिंग कहते हैं। मेरा बेसिकली स्टैक ही सही है। तो स्टैक पे हम लोग कौन सा रिफ्रैक्टरी यूज़ करेंगे? तो जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि हम लोगों ने फायर क्ले का रिफ्रैक्टरी ज़्यादातर यूज़ करा था, तो यहाँ पे भी फायर क्ले का यूज़ करेंगे। लेकिन ये इंटरेस्टिंग चीज़ है, जैसा कि फायर क्ले में क्या होता है कि एलुमिना का कंटेंट होता है A L two O three. तो ये डिपेंड करेगा कि एलुमिना का कंटेंट इसमें कितना ज़्यादा है, उस हिसाब से हम लोगों ने उसको अरेंज किया हुआ है अपने जो भी BLAST FURNACE के Refractory Lining पे, उस हिसाब से हम लोगों ने उसको अरेंज कर रखा है। तो स्टैक पे जो फायर क्ले होगा वो उसमें एलुमिना का परसेंटेज 40 टू 45% रहना चाहिए। इसको हम लोगों ने नॉर्मल ड्यूटी कह सकते हैं, ऐसे टेक्निकल वर्ड है ये normal duty. Normal duty basically आपको ये इंडिकेट कर रहा है कि इसमें 40 टू 45% एलुमिना का कंटेंट है फायर क्ले में। जो भी रिफ्रैक्टरी हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसमें 40 टू 45% फायर क्ले है। ओके, और, और तीसरा हो गया आपका जो भी बेली या बोश। अब बेली बोश को एक साथ भी कह सकते हैं क्योंकि इनका जो बीच का डिस्टेंस होता है ये बेसिकली ज़्यादा नहीं होता है, तो आप इसको बेली बोश भी कह सकते हैं। तो बेली बोश में भी हम लोगों ने फायर क्ले यूज़ करा था, इसमें कितना 40 टू 45% एलुमिना, और इस पे जो हम लोगों ने यूज़ करना है वो बेसिकली आपका 85% एलुमिना रहना चाहिए। तो इसमें क्या होगा कि इसमें भी फायर क्ले का यूज़ करेंगे, लेकिन इसमें एलुमिना का जो कंटेंट रहेगा वो 85% तक होना चाहिए। ये आपका डाटा जो है वो इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इसके बेसिस पे आप इसको नॉर्मल ड्यूटी कह सकते हैं और इसको आप सुपर ड्यूटी भी कह सकते हैं। ये आपका हो गया अपना फायर क्ले के जो कंसेंट, फायर क्ले में जो एलुमिना कंसंट्रेशन है उस हिसाब से आपने उसको अरेंज कर दिया। अब, अब एक बसल पाइप जो आप कहते हैं, बहुत लोगों ने बसल मेन भी कह रखा है, दोनों ही सही है अपनी जगह पे। तो बसल पाइप पे भी एलुमिना का या फायर क्ले का आप कह सकते हैं, उस पर भी लाइनिंग होती है, उस पर होती है 40 टू 65% एलुमिना का जो भी होता है। तो चौथा मेरा हो जाएगा आपका बसल मीन।
इस पे जो Refractory Lining होगी वो होगी फायर क्ले की, इसमें भी होगी फायर क्ले की। और इसमें जो एलुमिना कंटेंट होगा ये होगा forty to sixty five percent. Basically कहा नहीं जाता, लेकिन इसमें जो एलुमिना कंटेंट है वो forty to sixty five percent रहता है, क्योंकि इस पे भी तो हीट रहता है ना जनरेट। बेसिकली आप जो भी हॉट ब्लास्ट दे रहे हैं टुवर्ड्स या हॉट ब्लास्ट के थ्रू, तो उसका टेम्परेचर कम से कम कितना भी रहता होगा, हज़ार से लेके बारह सौ डिग्री सेल्सियस तक रहता होगा। जो भी प्री हीटेड एयर या ब्लास्ट आप दे रहे हैं, प्री हीटेड एयर या जो भी आप ब्लास्ट हॉट ब्लास्ट के थ्रू टेम्परेचर आप जो भी मेंटेन करके रखा है आपने, तो वो हज़ार से बारह सौ डिग्री सेल्सियस के बीच में। इसलिए आपने क्या करा कि बसल मेन में भी फायर क्ले का एक लाइनिंग लगा दिया, ताकि वो बसल मेन का जो भी लाइनिंग है, आउटर लाइनिंग, उसको वो रेजिस्ट कर पाए, टेम्परेचर को रेजिस्ट कर पाए। और आपका पांचवा हो गया जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जो वो हो गया हर्थ वाला रीज़न। हर्थ वाले रीज़न पे आपने फायर क्ले यूज़ नहीं करना अभी के प्रेजेंट टाइम पे, ये ओल्ड टाइम्स में यूज़ होता था, लेकिन अभी के टाइम्स में क्या यूज़ हो रहा है, ये कार्बन का ब्लॉक्स यूज़ हो रहा है। इसका एक कारण है जो कि आगे हम बताएंगे। ये हो गया आपका पांचवा हर्थ लेयर। हर्थ लेयर पे जो भी आपने रिफ्रैक्टरी यूज़ करा है, तो अभी ओल्डेस्ट ओल्ड टाइम्स में आपने क्या यूज़ करा था, फायर क्ले। फायर क्ले का बेसिकली क्या होता है, A L two O three dot S I O two ये होता है। और इसका एक बहुत बड़ा डीमेरिट था जिसका वजह से हम लोगों ने इसको रिप्लेस करा है। वो सबसे बड़ा क्या था डीमेरिट, वो था ब्रेकआउट। ये एक इरेगुलरिटीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती है अपना BLAST FURNACE ऑपरेशन को। इसको थोड़ा मैं डिटेल में बताना चाहूँगा। जैसे कि आपने जो भी हॉट मेटल है, हॉट मेटल क्या है कि फाइनल प्रोडक्ट है ना, फाइनल प्रोडक्ट में क्या रहेगा, आयरन कंटेंट रहेगा। आयरन कंटेंट तो रहना बेसिकली है 94 से 96% तक रहता है आयरन जो भी कंटेंट है। और आपका स्लैग बनता है बेसिकली जो भी हर लेयर पे, ये दो ही चीज़ रहते हैं बेसिकली। तो स्लैग में क्या रहेगा, ऑक्साइड रहता है, और ऑक्साइड में क्या रहेगा बेसिकली ऑक्सीजन कंटेंट तो रहना ही रहना है।
तो जब ये आपस में आयरन कंटेंट और ऑक्सीजन जब आपस में रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा, एफईओ बनाएगा। और ये एफईओ क्या करेगा, अपना जो फायर क्ले है A L two three dot S I O two इसके साथ रिएक्ट करेगा, क्योंकि ये तो दोनों डायरेक्ट कांटेक्ट में है, तो इसका रिएक्शन कुछ इस प्रकार होगा, dot S I O two dot F E O. इसका सबसे बड़ा डिमेरिट मैं अभी ये बताना जा रहा हूँ कि जो पहले फायर क्ले था इसका मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट कितना था, 1500 से लेके 1700 डिग्री सेल्सियस। आपने जितना भी एल्यूमिना कंटेंट है उस हिसाब से आपने रेंज में बता दिया इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना है, 1500-1700 डिग्री सेल्सियस। लेकिन जब ये रिएक्ट करेगा अपना आयरन ऑक्साइड के साथ तो इसका मेल्टिंग पॉइंट हो जाएगा आपका 1300 से लेके 1400 डिग्री सेल्सियस। और सबसे बड़ी नोटिस करने वाली बात यह है कि हर्थ पे जो टेम्परेचर होता है, हर्थ पे जो टेम्परेचर होता है वो होता है 1400 से 1500। तो यहाँ सबसे बड़ा डिमेरिट ये हो सकता है कि आपका जो भी लाइनिंग है वो क्या हो सकता है, फट सकता है या ब्रेक कर सकता है, आप कह सकते हैं। इसलिए इसका नाम हम लोगों ने ब्रेकआउट रखा हुआ है, ब्रेकआउट रखा हुआ है। तो ये एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ मैं। ये मान के चलिए ये आपका एक हर्थ वाला जोन है, इस पर हमने फायर क्ले यूज़ करा। और ये क्या क्या है, ये तो टैप होल है जैसा कि आप देख रहे हैं। ये जितना भी हॉट मेटल था ये सब, और ये स्लैग है बेसिकली। ये जब आपने रिएक्ट हुआ तो ये फायर क्ले के साथ तो रिएक्ट होना ही है, इसका मेल्टिंग पॉइंट भी घटा देगा। तो ये क्या चांसेस बनता है कि इसको फाड़ दे या यहाँ से फटना चालू हो जाए, जो भी लाइनिंग है वो क्या होगा, फिर अपना जितना भी आपका हॉट मेटल या स्प्लैश होके बाहर आना चालू हो जाएगा। तो ये तो बहुत बड़ा दिक्कत है। तो इससे बचने के लिए हम लोगों ने कार्बन का यूज़ किया, कार्बन ब्लॉक्स का। कार्बन ब्लॉक्स क्या करता है कि सबसे पहले तो इसका हाई रिफ्रैक्टरीनेस होता है। हाई रिफ्रैक्टरीनेस करने का मतलब है कि ये ज़्यादा हीट को, ज़्यादा हीट को रेजिस्ट कर पाएगा।
ज़्यादा हीट को रेजिस्ट कर पाएगा as compare to as compare to fire clay. अब कार्बन का आपने जैसे टेम्परेचर तो पढ़ा ही है, मेल्टिंग पॉइंट प्योर कार्बन का, ये अब थ्री थाउजेंड डिग्री सेल्सियस होता है। तो सोच लीजिए कि ये कितना ही ज़्यादा इसको इफ़ेक्ट कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है ब्रेकआउट को, तो ये बहुत ही आसानी से प्रिवेंट कर रहा है। तो दूसरा मेन पॉइंट हो जाएगा प्रिवेंट ब्रेकआउट। बस ये आपका मेन कारण था कि आपने कार्बन ब्लॉक्स यूज़ करा instead of fire clay. So thank you guys to watching this video.